हेलो फ्रेंड वेल्कम बैक टू अवर चैनल ये है तुरू दा माइक्रोस्कोप सीरीज का थर्ड वीडियो और आज हम अब्जर्व करने वाले हैं टोमाटो पील के सेल्स यानि टोमाटो के छिलके के सेल्स और इस वीडियो के लिए हमें जिन भी चीजों की जरूरत है वो ग्लास लाइट, टमाटो, ड्रॉपर और एक माइक्रोस्कोप तो आज यूज़ूल माइक्रोस्कोप को सेट करते हैं सबसे पहले हम आई पीस को लगा रहे हैं जो की 10x का है और फिर अब्जेक्टिव लेंस ये भी मैं 10x वाला ही लगा रहा हूँ तो टोटल मैंग्निफिकेशन 100x का हो जाएगा और ये शटर ओपन कर दिया और लाइट भी लगा दिया लाइट के बदले आप एक मेरर भी तो सकते हैं जो की कौनकेव मेर भी उसकता है प्लैन मेर भी हो सकता है तो अब क्रमैटों को कट करेंगे और बिलकुल आराम से उसका पील निकालेगे यानि उसका छिल्का निकाले और इस छिल्के को एकदम आराम से ग्लास स्लाइड पर रखेंगे ड्रॉपर से एक दो ड्रॉप पानी का डाल देंगे और फिर कवर स्लिप से कवर कर देंगे इसमें जो भी एर बबल्स क्रियेट हो रहे हैं उनको हटाने के लिए कोई भी एक शार्प या पॉइंटेड अब्जेक्ट से उसको स्लाइटली प्रेस करना एर बबल्स निकल जाएंगे तो चलो अब ग्लास स्लाइड को स्टेज पे सेट करते हैं यह क्लिप कर दिया और अब माइक्रोस्कूप को एडजस्ट करते हैं और यह फोकस होते ही जो भी आपको यहां पर गोल गोल दिख रहे है वो सारे टोमाटो की के सेल्स है इंडिविजुवल सेल्स है और वीडियो के इतने हैं तक बने रहने के लिए आपके लिए बोनस क्लिप जो कि यह 45 एक्स वाला उबजेक्टिव लेंस लगाके और इसमें आप उसको जादा मैगनिफाई होके देख सकते हैं देखो अब इंडिविजुवल सेल्स क्लियरली दिखाई दे रहे हैं यह सारे सेल्स है और जो उसका बॉर्डर दिख रहा है ग्रीन कलर का वो उसका सेल्वाल है थैंक यू फर वाचिंग और मिलते हैं इस सीरीज के अगले वीडियो में